हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ mushroom matar masala की रेसिपी। बहुत ही आसान है इसे बनाना, बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि इसे घर पे आप बहुत आसानी से रेस्टोरेंट जैसा बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसे हम बनाना। यहाँ पे एक ख़ास पेस्ट तैयार करेंगे। एक शिमला मिर्च ली है, चार लाल टमाटर लिए हैं मैंने। हो सके तो आप हाइब्रिड टमाटर यूज़ करिएगा। और इसी में मैंने एक मशरूम डाल दिया है। अब हम इन तीनों का पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे पेस्ट तैयार हो चुका है, इसे हम साइड में रख लेंगे। सबसे पहले हम मशरूम को फ्राई करेंगे बटर और कसूरी मेथी के साथ। इन तीनों का जो कॉम्बिनेशन है, कसूरी मेथी, बटर और मशरूम, ये लाजवाब कॉम्बिनेशन है। एक बार ज़रूर आप इसे ट्राई करके देखिएगा, ये सीक्रेट चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको। अब हम यहाँ पे इसे एक से दो मिनट सौते कर लेंगे बटर के साथ। इससे मशरूम का फ्लेवर डबल हो जाता है। तो यहाँ पे ये ब्लांच किए हुए मशरूम थे जिन्हें मैंने हल्का सा वो पानी में उबाल लिया था। तो ये मशरूम हमारे यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। अब हम उसी कढ़ाई में तड़का लगाएंगे। तो दो चम्मच ऑयल लिया है मैंने, इसी में एक चम्मच जीरा डाला है। जीरा अच्छे से तड़कने दीजिए, तभी उसका फ्लेवर निकल के आता है। अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले जाएंगे, जैसे कि इलायची है, काली मिर्च है, दो लौंग है, एक हरी इलायची है और दालचीनी का टुकड़ा है। तो यहाँ पे इसे अच्छे से तड़का लेंगे। जब ये एक से दो मिनट बाद तड़क जाएंगे तो हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। ये बारीक कटी हुई प्याज है, दो मीडियम साइज़ की प्याज मैंने काट ली थी। इन दोनों को हम ऐड कर देंगे और अच्छे से कलर आने तक प्याज को पकाएंगे। जल्दबाजी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं करेंगे, प्याज में अच्छा एक कलर आने देंगे। जैसे ही हमारे प्याज में अच्छा कलर आ जाएगा, पक जाएगी प्याज, हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो यहाँ पे दो चम्मच मैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर रहा हूँ। एक से डेढ़ मिनट आप इसे भी पका लें, इससे इसका कच्चापन चला जाएगा। बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, एक से डेढ़ मिनट पकाएं। जैसे ही कच्चापन इसका चला जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे हमारा वही प्यूरी मशरूम, शिमला और टमाटर की। तो यहाँ पे इसे अच्छे से पकाएंगे। अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर हमारे जल्दी गल जाएं इसके लिए हम ऐड करेंगे इसमें एक चम्मच नमक। इससे टमाटर बहुत जल्दी गल जाएंगे और ऑयल रिलीज़ कर देंगे। अब हम यहाँ पे इसे पाँच मिनट ढक के पकाएंगे। इससे क्या होगा कि टमाटर हमारा बहुत जल्दी पक भी जाएगा और ऑयल भी छोड़ देगा। तो यहाँ पाँच मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं आप ग्रेवी ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। अब इस, इसमें हम पिसे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रहा हूँ अच्छे कलर के लिए।
अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। तो दो चम्मच धनिया पाउडर हो गया। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे किचन किंग, आप कोई भी सब्जी मसाला यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से पकाएंगे कि जब तक ये ऑयल रिलीज़ ना कर दे हमारे टमाटर भी और मसाले भी। देख सकते हैं आप मसाले अच्छे से पकने लगे हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड किया है जिससे कि ये जले ना, और इसे हम ढक के दो मिनट पकाएंगे। इससे हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे। तो देख सकते हैं आप दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस स्टेज में आप हरा धनिया डाल के देखिएगा, इससे बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है। और तीन हरी मिर्च, इससे अच्छा तीखापन आएगा ग्रेवी में और एक बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब यहाँ पे ऐड करेंगे हम दो चम्मच काजू और मगज़ का पेस्ट। काजू और मगज़ को पानी में अच्छे से उबाल लिया था और उसको मिक्सी में एक पेस्ट तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे हम काजू और मगज़ का पेस्ट डालेंगे और इसे अच्छे से पकाएंगे, अच्छे से मिला लेंगे। ध्यान रखें कि काजू नीचे चिपकता है, बहुत जल्दी लग जाता है ये, तो इसे लगातार चलाते रहें। और एक चम्मच यहाँ पे हम बटर ऐड कर देंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा हमारी ग्रेवी में। अब इसे हम दो से तीन मिनट पकाएंगे और इसमें पानी ऐड कर दिया है मैंने। आप अपनी कंसिस्टेंसी के हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें एक सीक्रेट चीज़ जाएगी, ये है टमाटो केचप। यहाँ पे आप एक चम्मच टोमेटो केचप ऐड करिए, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा हमारी ग्रेवी में। तो इसे यहाँ अच्छे से मिक्स कर लें और इसे भी एक से दो मिनट हम पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे मटर। तो ये फ्रोज़न मटर मैंने यूज़ किए हैं, पानी में अच्छे से वॉश कर लिया था और कुनकुने पानी में 10 से 15 मिनट डाल के रखा था मैंने। और ऐड करेंगे हमारा मशरूम, जिसे हमने बटर के साथ फ्राई किया था। तो यहाँ पे मटर और मशरूम दोनों ऐड कर दिया है मैंने। अब इसे आप अच्छे से चला लें, एक बार अच्छे से मिक्स कर लें, जिससे कि ये ग्रेवी में अच्छे से मिल जाए और ग्रेवी का फ्लेवर अच्छे से इन दोनों में आ जाए। अब ऐड करेंगे इसमें हम पानी। ये फाइनल तड़का हो रहा है हमारा, ग्रेवी हमारी फाइनल स्टेज की ओर है। तो यहाँ पे हम इसमें एक गिलास पानी ऐड कर दिया है, ये कुनकुना पानी ऐड किया है मैंने। अब इसमें एक अच्छा उबाल आने तक हमें इसे अच्छे से उबालना है। इसमें अच्छा उबाल आ जाएगा। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, इसमें एक अच्छा उबाल आ चुका है और ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है। तो यहाँ पे हमारी ग्रेवी सब्जी रेडी हो चुकी है।
अब आप इसे गार्निश करिए धनिए से और इसमें हम ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। तो ये रोस्टेड कसूरी मेथी है, इसे मैंने डाल दिया है और अच्छे से मिला लें, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो हमारी देखिए सब्ज़ी का कलर कितना बढ़िया आया है, कितनी शानदार लग रही है। आप इसे रोटी, नान, पराठे, राइस जिसके साथ भी आप खाना चाहें सर्व करिए, बहुत ही पसंद आएगी आपको ये। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन की घंटी को ज़रूर दबा दीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।